हेलो फ्रेंड्स, मैं Sushma Kohad, welcome to my channel. Friends, आज से मैं आपको इस चैनल पर छः साल से लेकर आठ से नौ साल तक के बच्चों के लिए फुल बाजू गोल गले की स्वेटर को बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप सिखाना शुरू करूँगी। आज इसका ये पार्ट नंबर एक है। आज की इस वीडियो में मैं आपको ऊन और हेल्थ के अनुसार फंदे लेना, बॉर्डर बुनना, बॉर्डर के बाद ये जो डिजाइन बनाया गया है ये डिजाइन बनाना बताऊंगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, इस स्वेटर को बनाने के लिए मैंने ये तीन प्लाई वाली ऊन ली है। तीन प्लाई वाली ऊन में तीन तार इस तरह से अलग-अलग बने होते हैं। अब तीन प्लाई वाली ऊन से इस स्वेटर को बनाने के लिए बॉर्डर में मैंने दस नंबर की सिलाई यूज की है और बॉर्डर के बाद ऊपर इसमें मैंने नौ नंबर की सिलाइयाँ यूज की है। और अगर आप इस तरह से नॉर्मल वाली ऊन से ये स्वेटर बनाना चाहती हैं तो आप बॉर्डर में ग्यारह नंबर की सिलाई ले लीजिए और बॉर्डर के बाद आप इसमें दस नंबर की सिलाई यूज कीजिए। अब हमें इसमें फंदे कैसे लेने हैं ये देखिए। अगर आप इस तीन प्लाई वाली ऊन से छः साल से लेकर आठ नौ साल के बच्चों के लिए स्वेटर बनाना चाहती हैं तो आप इसके बॉर्डर में सेवेंटी थ्री फंदे डाल लीजिए। मैंने यहाँ पर डिजाइनर फंदे डाले हुए हैं, आपका मन करे डिजाइनर फंदे डालिए या आपका मन करे तो नॉर्मल फंदे डाल लीजिए। अब इसमें सेवेंटी थ्री फंदे डाल के मैंने ये बॉर्डर बनाया है और बॉर्डर के बाद ऊपर इसमें मैंने तेरह फंदे बढ़ाए हुए हैं, तो बॉर्डर के बाद ऊपर मेरे एटी सिक्स यानी छियासी फंदे हैं। ऊपर जो हमने इसमें डिजाइन बनाया है उस डिजाइन को बनाने के लिए चार के मल्टीपल प्लस दो फंदे लेने होते हैं, तो ये डिजाइन इस तरह से एडजस्ट हो जाता है। तो छियासी फंदे में ये डिजाइन हमारा इस तरीके से एडजस्ट हो गया है। अगर आप इस तरह से नॉर्मल वाली ऊन से सेम साइज का स्वेटर बनाना चाहती हैं तो इसके बॉर्डर में आप सेवेंटी सेवन यानी सतहत्तर फंदे डाल लीजिए और इसमें आप ग्यारह नंबर की सिलाई ले लीजिए। बॉर्डर के बाद ऊपर आप इसमें तेरह फंदे बढ़ा दीजिए तो आपके नब्बे फंदे हो जाएंगे। नब्बे फंदे में भी आपका ये डिजाइन बिल्कुल सेम तरीके से एडजस्ट हो जाएगा। तो चलिए अब मैं आपको ये बॉर्डर बनाना बताती हूँ और फंदे बढ़ाकर इस डिजाइन को सेट करना बताती हूँ। तो ये देखिए, मैं आपको थोड़े से फंदे में बुनना बताऊंगी। तो आप जो है फंदे डाल लीजिए अपनी सिलाई में, चाहे आप फंदे नॉर्मल डालिए या डिजाइनर डालिए, ये आपकी अपनी मर्जी होगी।
फंदे डालने के बाद सबसे पहले तो आप एक सिलाई सीधी साइड से और एक सिलाई उल्टी साइड से उल्टी ज़रूर बनाइए, चाहे आपने फंदे नॉर्मल डाले हों, चाहे डिजाइनर डाले हों। ये दो सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बुनने से बॉर्डर की जो किनारी है, ये काफ़ी मोटी बनती है और मजबूत हो जाती है। उसके बाद हम अपना बॉर्डर बनाना शुरू करेंगे। तो ये देखिए, एक फंदा इस तरह से उल्टा बनाएँगे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदा सीधा बनाएँगे। पहले फंदे को आप उतार भी सकती हैं, बना भी सकती हैं, ये आपकी अपनी मर्जी है। फिर से एक फंदा उल्टा, धागा पीछे, एक फंदा सीधा, धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। पूरी सिलाई को आपने ऐसे ही बनाते हुए जाना है, एक उल्टा और एक सीधा। तो ये देखिए, पूरी सिलाई को मैंने बना लिया है, एक उल्टा एक सीधा करते हुए। अब उल्टी साइड से देखिए, जो फंदा हमने यहाँ पर सीधा बनाया होगा वो हमारा यहाँ पर उल्टा बनेगा और जो इधर से उल्टा बनाया वो इधर सीधा बनेगा। तो ये बॉर्डर दोनों तरफ से एक जैसा बन जाएगा। तो पहला फंदा यहाँ कोने पर सीधा आया है, तो यहाँ से इसे हम उल्टा बना देंगे, धागा पीछे, फिर एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ, एक फंदा उल्टा। ऐसे करते हुए हमने इस सिलाई को भी कंप्लीट कर देना है। ये बॉर्डर बनाना बहुत ही आसान होता है, एक सीधे और एक उल्टे का। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं ये बॉर्डर हमारा बनना शुरू हो गया है। अब ये जो बॉर्डर की लेंथ है ये मैंने यहाँ पर सवा दो इंच बनाई है। मैं आपको नाप कर भी दिखा देती हूँ। ये देखिएगा, यहाँ से यहाँ तक सवा दो इंच मैंने ये बॉर्डर बनाया है। आप बॉर्डर थोड़ा सा ज़्यादा भी बना सकती हैं, ये आपकी अपनी मर्जी होगी, क्योंकि बॉर्डर की लेंथ हम कम ज़्यादा अपने हिसाब से कर सकते हैं, लेकिन सवा दो इंच से कम नहीं होनी चाहिए, एक आध पॉइंट ऊपर होती है तो सही है। अब देखिएगा, इस बॉर्डर को बुनने के बाद इसमें हमें फंदे बढ़ाने हैं। फंदे इसमें हम उल्टी साइड से बढ़ाएंगे। तो ये देखिए, यहाँ पर मैंने ये थोड़ा सा बॉर्डर बना लिया है। अब मैं आपको इसमें फंदे बढ़ाकर दिखा देती हूँ कि फंदे आप कैसे बढ़ाएंगे, क्योंकि इसमें अगर छेद बनते हैं तो भी बॉर्डर के बाद इसकी लुक अच्छी नहीं आती है। तो यहाँ पर मैंने तिहत्तर फंदे लेने के बाद बॉर्डर बनाया है और फिर ऊपर मैंने इसमें तेरह फंदे बढ़ाए हुए हैं। तो यहाँ पर मैंने ये बीस फंदे डालकर थोड़ा सा बॉर्डर बनाया है और फिर इस डिजाइन को बनाने के लिए हमें चार के मल्टीपल प्लस दो फंदे लेने होते हैं। तो यहाँ पर मैं छब्बीस फंदे करूँगी, छः फंदे यहाँ पर बढ़ाऊंगी। जैसे मैं यहाँ पर बढ़ा कर दिखाऊं वैसे ही यहाँ पर बॉर्डर के बाद आपने तेरह फंदे पूरी सिलाई में बढ़ा देने हैं।
तो ये देखिए, पहले फंदे को बुनने के बाद दूसरा फंदा ये जो है, इसके यहाँ से एक लूप उठा लीजिए और एक फंदा आप इस तरीके से बना दीजिए। जब हम ये वाली लूप उठाकर यहाँ पर फंदा बनाएँगे तो यहाँ कोई छेद नहीं आएगा। तो एक फंदा हमने बढ़ा दिया है। उसके बाद आप चार चार पाँच पाँच फंदे का गैप दीजिए अपने फंदों के हिसाब से और फिर से यहाँ से देखिए ऐसे एक लुप लेंगे और एक फंदा बढ़ा देंगे। तो ऐसे ही बराबर बराबर के फंदे इसमें बुनते जाइएगा और आपने जो है अपने इस प्रोजेक्ट के लिए तेरह फंदे बढ़ा देने हैं। मैं इसमें यहाँ पर छः फंदे बढ़ाऊँगी क्योंकि मैं यहाँ पर आपको थोड़े फंदों में बनाकर ये डिजाइन दिखाऊँगी। जैसे मैं यहाँ पर बनाऊँगी बिल्कुल सेम टू सेम आपका इन ज़्यादा फंदों में ये डिजाइन बनता चला जाएगा। तो जैसे मैं यहाँ पर आपको बुनना बता रही हूँ, सेम टू सेम आप अपने प्रोजेक्ट में इसको बुनना शुरू कर दीजिए तो आगे आगे आपका डिजाइन बनता जाएगा। तो ये देखिए, इस डिजाइन में ये सेकंड कलर लगाने से पहले जिस कलर से हमने बॉर्डर बनाया है उसी कलर से हमें दो बेसिक रो बनानी है। इन सिलाइयों को फिर हम दोबारा से रिपीट नहीं करेंगे, ये सिर्फ एक बार में ही शुरू होंगे। तो ये देखिए, ये इसकी बेसिक रो है जो कि आप बॉर्डर वाले कलर से ही बनाएँगे। दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे ये सीधे। ये जो हमने दो उल्टे और दो सीधे बनाए, इसी को बार बार रिपीट करना है। दो उल्टे, फिर धागे को पीछे करेंगे और दो फंदे ये सीधे बनाएँगे। तो ऐसे करते हुए आप इस पूरी सिलाई को कंप्लीट कर दीजिएगा। दो उल्टे फंदे बनाइए और दो फंदे सीधे बनाइए। और ये देखिए, जब आप दो उल्टे दो सीधे बनाते हुए जाएँगे तो लास्ट में आपके दो फंदे बचेंगे, ये आपके उल्टे आएँगे। तो ये देखिए, यहाँ स्टार्टिंग में भी दो फंदे उल्टे आए हैं और लास्ट में भी दो ही फंदे उल्टे आए हैं। उल्टी साइड से जो फंदे यहाँ उल्टे बनाए वो यहाँ सीधे, जो यहाँ सीधे बनाए वो यहाँ उल्टे। तो ये देखिए, ये स्टार्टिंग के दो फंदे सीधे हो गए, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे। तो ऐसा करते हुए इन दोनों सिलाइयों को आपने बुन लेना है। तो ये देखिए, इस तरह से मैंने ये दो बेसिक रो बना ली हैं, दो उल्टे और दो सीधे की। उसके बाद आप अपना सेकंड कलर इस तरह से इसमें जॉइंट कीजिए। अब ये डिजाइन हमारा देखिए यहाँ सीधी साइड से शुरू होगा, आठ सिलाइयों का डिजाइन और सोलह सिलाइयों में कंप्लीट हो जाएगा। तो अब आप इसकी पहली सिलाई देखिए कैसे बनाएँगे। ये जो हमने सेकंड कलर लगाया है, ये जो हमने उल्टे फंदे यहाँ पर बनाए हुए हैं, इनको देखिए इस कलर से हम सीधा बनाएँगे।
और ये जो सीधे वाले फंदे हैं, इन दोनों को हम इस तरह से स्लिप कर देंगे, इनको बुनना नहीं है। अब ये जो हमने चार फंदे बनाए, इन्हीं को बार बार रिपीट करेंगे। ये देखिए, ये जो उल्टे वाले फंदे हैं, इनको हम इस तरह से सीधा बुनेंगे और जो सीधे वाले फंदे हैं, इनको हम ऐसे स्लिप कर देंगे। इसी डिजाइन को बार बार रिपीट करना है और ये ध्यान में रखना है। देखिए, यहाँ से यहाँ तक आपका जो धागा जाएगा, ये ज़्यादा नहीं खींचना चाहिए, पीछे से नॉर्मल रहना चाहिए। तो अब देखिए, इस तरह से इस धागे को नॉर्मल छोड़ देंगे और उल्टे वाले जो दो फंदे हैं, इनको हम सीधा बना देंगे। जो सीधे फंदे दिख रहे हैं, इनको हम स्लिप करेंगे। फिर से दो उल्टे वाले हैं, इनको हम देखिए यहाँ पर सीधा बुन लेंगे। ये जो सीधे फंदे हैं, इनको स्लिप करेंगे। बस ऐसे ही आपने इस पूरी सिलाई को बुनते जाना है। ये डिजाइन जितना देखने में सुंदर है, उतना ही बनाने में बहुत आसान है। ये देखिए, लास्ट में भी आपके दो फंदे उल्टे हैं, इनको हम यहाँ पर इस तरह से सीधा बना देंगे। तो डिजाइन की पहली सिलाई कंप्लीट हो गई। अब आज ये इसकी दूसरी सिलाई और उल्टी साइड पर। उल्टी साइड से हमने जो बनाए हुए फंदे हैं उनको उल्टा बुनना है और जो स्लिप किए हुए फंदे हैं उनको फिर से हमें स्लिप करना है। तो देखिए, यही चार फंदे का डिजाइन हम बार बार रिपीट करेंगे। ये जो धागा यहाँ से यहाँ तक जाएगा, इसका आपने ध्यान रखना है, ज़्यादा नहीं खींचना चाहिए, नॉर्मल होना चाहिए। एक और ये दो फंदे हमने बनाए हैं, दो को हमने स्लिप कर दिया। फिर से ये जो बनाए हुए फंदे हैं इनको हम इस तरह से उल्टा बनाएंगे, स्लिप किए हुए फंदों को स्लिप करते जाएंगे। तो पूरी सिलाई को आपने ऐसे ही कंप्लीट करते जाना है। बहुत ही आसान है। बनाए हुए फंदों को उल्टा बनाइए, स्लिप किए हुए को आप स्लिप कर दीजिए और लास्ट वाले दो फंदे हमने उल्टे बुन लिए। तो दो सिलाइयाँ डिजाइन की ये कंप्लीट हो गई। अब तीसरी सिलाई ठीक पहली सिलाई के जैसे बनाएंगे। ये जो धागा इसको साथ के साथ आप ऊपर करते जाइए ताकि यहाँ से साइड से बड़े-बड़े धागे नजर ना आए। इन दो फंदों को देखिए हम सीधा बनाएंगे, स्लिप किए हुए जो फंदे हैं इनको फिर से स्लिप करेंगे। दो फंदे सीधे, दो फंदे स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे बनाएंगे। ऐसे करते हुए आप इसकी तीसरी सिलाई को कंप्लीट कीजिए।
तो ये देखिए, डिजाइन की तीन सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं। चौथी सिलाई है और उल्टी साइड है। चौथी सिलाई को उल्टी साइड से आप पूरा उल्टा बुनते हुए कंप्लीट कर दीजिए। अब आपने कोई भी फंदा स्लिप नहीं करना है, सभी फंदों को उल्टा बुनना है। जो आपके बनाए हुए हैं उनको भी बना दीजिए, जो स्लिप किए हुए हैं उनको भी उल्टा बुनते हुए चौथी सिलाई को कंप्लीट कीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, चार सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब इसकी ये पांचवी सिलाई है और सीधी साइड है। तो देखिए ये जो हमारा धागा होता है इसे साथ के साथ ऊपर करते जाएंगे। ये जो दो फंदे सीधे हैं इनको हम इस तरह से सीधा ही बना देंगे। अब धागे को अपनी तरफ करेंगे, ये जो दो फंदे थे इनको हम उल्टा बुन देंगे। अब ये जो हमने चार फंदों का डिजाइन बनाया इसी को बार बार रिपीट करेंगे। धागा पीछे, ये दो फंदे सीधे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, ये दो फंदे उल्टे, धागे को पीछे लेकर जाएंगे, दो फंदे ये सीधे, फिर धागा अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे। पूरी सिलाई को आपने ऐसे ही बनाते हुए जाना है। दो सीधे हो गए और दो उल्टे, और ये लास्ट वाले दो फंदे देखिए आपके इस तरह से सीधे आएंगे। तो पांच सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। छठी सिलाई उल्टी साइड पर। अब देखिए जो फंदे इधर हमने सीधे बनाए वो हमारे यहाँ पर उल्टे आएंगे, जो उल्टे बनाए हैं वो हम यहाँ सीधे बनाएंगे। तो ये स्टार्टिंग के दो फंदे हम उल्टे बना देंगे, धागा पीछे, ये वाले दो फंदे सीधे। अब ये जो चार फंदे का डिजाइन बनाया इसी को बार बार रिपीट करेंगे। दो फंदे उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे ये सीधे, फिर धागा अपनी तरफ, दो फंदे उल्टे, फिर धागा पीछे, दो फंदे सीधे। ऐसे करते हुए आप इसकी छठी सिलाई को कंप्लीट कीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, छह सिलाइयाँ कंप्लीट हो गई हैं। सातवीं सिलाई सीधी साइड पर, सातवीं सिलाई इसकी ठीक पांचवीं सिलाई के जैसे ही कंप्लीट करनी है। तो ये देखिए, ये दो फंदे सीधे, धागा अपनी तरफ और दो फंदे उल्टे, यानी यहाँ पर आपको जो फंदे जैसे दिख रहे हैं वैसे ही बनाते जाइए। तो अब इस पूरी सिलाई को मैं दो सीधे दो उल्टे करते हुए बुन लेती हूँ। तो ये देखिए, सात सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई। आठवीं सिलाई उल्टी साइड पर, यहाँ पर भी आपको जो फंदे जैसे दिखे वैसे ही बना देने हैं। तो स्टार्टिंग के दो उल्टे, फिर ये दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, ऐसे करते हुए मैं पूरी सिलाई बना लेती हूँ।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आठ सिलाइयाँ डिजाइन की कंप्लीट हो गई हैं। अब हमें इस वाले कलर से आठ सिलाइयाँ बुननी हैं। बुनने का तरीका बिल्कुल सेम होगा, सिर्फ ये जो हमने फंदे बनाए हैं, स्लिप किए हैं, इनकी जगह चेंज हो जाएगी। तो ये देखिए, सीधे वाले फंदे हमें स्लिप करने हैं, उल्टे वाले सीधे बुनने हैं, जैसे कि हमने यहाँ से बनाए थे। तो अब हम अपना ये वाला कलर लेंगे और ये जो दो सीधे वाले फंदे हैं इनको हम ऐसे स्लिप कर देंगे, इनको बनाएंगे नहीं। अब अगले जो दो फंदे उल्टे हैं इनको हम इस तरीके से सीधा बनाएंगे। अब देखिए, ये जो हमने चार फंदे का डिजाइन बनाया, इसी को बार बार रिपीट करना है। सीधे वाले दो फंदे को स्लिप करेंगे, जो उल्टे दिख रहे हैं इनको हम सीधा बनाएंगे। यहाँ पर आपने ये ज़रूर ध्यान रखना है, यहाँ से यहाँ तक आपका जो धागा जाएगा ये थोड़ा सा लूज होना चाहिए, नहीं तो डिजाइन आपका सुकड़ जाएगा और इस तरह से खिला हुआ प्रोजेक्ट आपका नहीं बनेगा। तो ये आपने ध्यान में रखना है। अब ये दो सीधे वाले फंदे हम स्लिप करेंगे, उल्टे वाले फंदों को सीधा बुनेंगे। इनको स्लिप किया, अब दो फंदे हमने सीधे बनाए, ये वाले दो फंदे स्लिप करेंगे, फिर दो फंदे सीधे, सीधे वाले जो फंदे दिख रहे हैं इनको स्लिप करेंगे और ये दो फंदे हम सीधे बनाएंगे। अब देखिए, इनको हमें स्लिप करना है, इसलिए हम यहीं से टर्न कर जाएंगे और जो हमारे बनाए हुए फंदे हैं इनको उल्टी साइड से हम उल्टा बना देंगे, जो स्लिप किए हुए हैं इनको फिर से स्लिप करेंगे। बस ऐसे करते हुए आपने पूरी सिलाई को बुन देना है। बनाए हुए फंदों को उल्टा बनाइए, स्लिप किए हुए फंदों को स्लिप कीजिए। और ये देखिएगा, अब लास्ट में जो दो फंदे हैं ये स्लिप किए हुए हैं। अब यहीं से हम टर्न करेंगे, क्योंकि अभी ये जो हमारे कोने के दो फंदे हैं इनको अब तीसरी सिलाई पर भी हमें ऐसे स्लिप ही करना है। तो अब ये जो हमारे बनाए हुए फंदे हैं इनको हम ऐसे सीधा बनाएंगे और जो हमारे स्लिप किए हुए हैं इनको तीसरी सिलाई पर भी हम स्लिप करते जाएंगे। तो ऐसे करते हुए इस सिलाई को मैं बुन लेती हूँ। और ये देखिए, ये लास्ट वाले फंदे भी अब हम इस सिलाई पर ले लेंगे। तो जैसे हमने ये आठ सिलाइयाँ पूरी की, आठ सिलाइयाँ इस कलर से करनी है, तभी हमारा ये सोलह सिलाइयों में डिजाइन कंप्लीट होता है। तो इस वाले कलर की हमारी तीसरी सिलाई बन गई है और यहाँ से यहाँ तक गिनेंगे तो हमारी ये ग्यारहवीं सिलाई है। तो अब हम ये सिलाई जो है हमारी इस कलर से चौथी सिलाई बन रही है, तो इसको हम पूरा उल्टा बुनेंगे। कोई भी फंदा स्लिप नहीं करना है, सभी फंदों को उल्टा उल्टा बुन देना है। जो बनाए हुए हैं उनको भी बना लीजिए, जो स्लिप किए हुए हैं उनको भी बनाइए। तो ये देखिए, इस वाले कलर की भी मेरी चार सिलाइयाँ पूरी हो गई हैं। अब आज ये सीधी साइड पर, अब देखिएगा ये वाले जो फंदे हैं जो हमने स्लिप किए थे, इनको हम यहाँ पर अब उल्टा बुनेंगे। और ये देखिए अगले दो फंदे आपको इस तरह से सीधे दिखाई देंगे, इनको आप ऐसे सीधा बनाइए। ये जो चार फंदे का डिजाइन बनाया इसी को बार बार रिपीट करते जाइए। दो उल्टे, धागा पीछे, दो फंदे सीधे। तो ऐसे करते हुए मैं इस सेकंड कलर की जो पांचवी सिलाई बन रही है इसको बना देती हूँ। तो ये देखिए लास्ट के दो फंदे भी यहाँ उल्टे आ गए। अब जो यहाँ उल्टे हैं वो इधर सीधे बनेंगे, जो सीधे हैं वो इधर उल्टे बनेंगे। तो अब आज ये उल्टी साइड पर इन दो फंदों को पहले हम सीधा बनाएंगे, फिर धागा अपनी तरफ, ये दो फंदे उल्टे। यही चार फंदे का जो डिजाइन है इसी को हम बार-बार रिपीट करते जाएंगे। दो फंदे देखिए उल्टे, दो सीधे, दो उल्टे, दो सीधे, ऐसे करते हुए आप इसे बना लीजिए। बस आपने ये ध्यान में रखना है, जो फंदे आपके सीधी साइड पर उल्टे आए हैं वही दो फंदे आपके उल्टी तरफ से सीधे बनेंगे। तो ये देखिए इस सेकंड वाले कलर से यहाँ पर छह सिलाइयाँ पूरी हो गई। अब ये देखिए इस कलर की सातवीं सिलाई बन रही है सीधी साइड पर। जो फंदे आपको जैसे दिख रहे हैं वैसे ही बना दीजिए, उल्टे हैं तो उल्टे बनाइए, सीधे हैं तो सीधे बनाइए। फिर उल्टी साइड पर इस कलर की आठवीं सिलाई होगी जो कि यहाँ से यहाँ तक सोलहवीं सिलाई बनेगी। तो उल्टी साइड से भी आपको जो उल्टे दिखे उनको उल्टा बनाइए, जो सीधे दिखे उनको सीधा बनाइए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से आठ सिलाइयाँ इस कलर से और आठ सिलाइयाँ इस कलर से हमारी पूरी हो गई हैं। ये जो मैंने आपको सोलह सिलाइयों का डिजाइन बनाकर दिखाया है, इसी को आप आगे आगे जब रिपीट करेंगी तो इस तरह से बहुत ही शानदार आपका डिजाइन बनता चला जाएगा। इस डिजाइन को आप मल्टी कलर में भी बना सकती हैं, मल्टी कलर में भी इसकी लुक बहुत अच्छी आती है। अब देखिए नेक्स्ट बार जब आप इसे स्टार्ट करेंगी तो ये जो उल्टे वाले फंदे हैं इस वाले कलर से आप सीधे बना दीजिए, जो सीधे दिख रहे हैं उनको स्लिप कर दीजिए। फिर ये दो आपके जो उल्टे हैं ये सीधे हो जाएंगे, सीधे वाले आपके स्लिप हो जाएंगे। तो बस ऐसे ही आपने इस डिजाइन को रिपीट करते जाना है और इसकी जो लेंथ है वो आर्म होल तक बना के तैयार कर लेनी है। अब मैंने जो आर्म होल की कटिंग करने तक की इसकी लेंथ है वो बना ली है। बैक पार्ट में मैंने इसकी आर्म होल की कटिंग की हुई है।
और अब इसके फ्रंट वाले पार्ट में मैं आपको कटिंग करके नेक्स्ट पार्ट में दिखाऊँगी, क्योंकि आर्म होल तक के दोनों पार्ट बिल्कुल सेम टू सेम बनेंगे, घटाई भी बिल्कुल सेम तरीके से होगी। तो मैंने जो लेंथ बनाई है वो भी आपको बता देती हूँ। देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ डिजाइन मेरे इस बॉर्डर वाले कलर से बने हैं। एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात और ये आठ। आठ ही डिजाइन मैंने इस वाइट वाले कलर से बनाए हुए हैं। तो इस तरीके से मैंने इसकी इतनी लेंथ बनाई हुई है। लेंथ आप बच्चे की हाइट के अनुसार कम या ज़्यादा भी बना सकती हैं। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में इतना ही। इसकी अगली वीडियो में मैं आपको मुड्ढे की घटाई, बैक और फ्रंट में गोल गले की घटाई करना बताऊंगी। अगर आपको आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी फ्रेंड्स ग्रुप में इसे शेयर कीजिए। चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिए ताकि आने वाले सारे वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आप मेरे चैनल के सारे वीडियो सबसे पहले देख सकें। Thank you.